दो से ज्यादा जो बच्चे पैदा करे उसके वोटिंग राइट खत्म कर लो, उसको इलेक्शन में चुनाव लड़ने की अनुमति मत दो। दरिद्र गरीब हिंदुस्तानी वो बनकर के पैदा हो और वो आगे अपने देश के ऊपर बोझ बन जाए, ऐसा भारत तो मैं अपने आंखों से नहीं देखना चाहता। सोचता भी हूं, देश के लिए जीता भी हूं और जो मुझे करना चाहिए वो करता भी हूं। इस इशू पर देश में चुनाव जीते या हारे भी जाएंगे, ये इतना बड़ा मसला है, छोटा मसला नहीं है। नरेंद्र मोदी जी का एक बहुत बड़ा व्यक्तित्व है, उनकी नीयत, उनकी नीतियां, उनका नेतृत्व अभी राष्ट्र के लिए शुभ था, शुभ है। ये दंगल इस बार का जोर का सज रहा है और इस दंगल में राष्ट्र का मंगल होना चाहिए, बस ये हम सोचते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, मैं हूं आपके साथ Rohit Sardana. योग गुरु बाबा रामदेव एक बार फिर चर्चा में है और इस बार अपने एक ऐसे बयान को लेकर जो उन्होंने बढ़ती जनसंख्या को लेकर दिया। योग गुरु बाबा रामदेव ने कहा है कि जिन लोगों के दो से ज्यादा बच्चे हों उनसे वोटिंग का अधिकार ही छीन लिया जाना चाहिए। योग गुरु बाबा रामदेव इस पर बात करने के लिए खुद हमारे साथ हैं, उनसे हम पूछेंगे वो ऐसा क्यों कह रहे हैं, लेकिन उसके पहले उनका वो बयान आपको सुनवा देते हैं जिसको लेकर आज देश भर में चर्चा हो रही है।
दो से ज्यादा जो बच्चे पैदा करे उसके वोटिंग राइट खत्म कर लो, उसको इलेक्शन में चुनाव लड़ने की अनुमति मत दो, उसको जो है सरकारी स्कूल में, सरकारी हॉस्पिटल में, उसको सरकारी स्कूल में एडमिशन मत दो, सरकारी हॉस्पिटल में उसका इलाज मत कराओ और सरकारी नौकरी मत दो। ये काम हो जाए तो जनसंख्या पर अपने आप नियंत्रण हो जाएगा। कोई पैदा करे, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, गरीब हो, अमीर हो।
तो सुना आपने योग गुरु बाबा रामदेव का बयान, और बाबा रामदेव इस वक्त हमारे साथ खुद लाइव मौजूद हैं बात करने के लिए। बाबा रामदेव, स्वागत है आपका आज तक पर। अचानक क्यों आपको यह लगने लगा कि भाई जनसंख्या एक ऐसा मसला है जिस पे आपको बोलना चाहिए?
देखिए रोहित भाई, सत्तर साल पहले भारत की आबादी तीस से पैंतीस करोड़ के बीच में थी। जब इन पिछले आज़ादी के सत्तर सालों में हमने देश की आबादी लगभग चार गुना कर दी है। यदि आज हमने आने वाले पचास सौ सालों के भारत के बारे में नहीं सोचा, क्योंकि मुझे आगे हिंदुस्तान में पचास से सत्तर साल और जिंदा रहना है और देश के लिए काम करना है, मैं ऐसा भारत नहीं देखना चाहता जिसकी आबादी करीब ढाई सौ करोड़ हो। मैं ऐसा भारत नहीं देखना चाहता जहां मेरा भारत का बच्चा पैदा तो हो लेकिन उसके इलाज के लिए चिकित्सालय ना हो, हॉस्पिटल ना हो, उसके एजुकेशन के लिए स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी ना हो, उसके चलने के लिए सड़कें ना हो, उसके खाने के लिए पूरा खाना ना हो, और उसकी जिंदगी को वो सम्मान स्वाभिमान गौरव के साथ ना जी सके, माने एक स्वाभिमानी हिंदुस्तानी ना हो, एक दरिद्र गरीब हिंदुस्तानी वो बनकर के पैदा हो और वो आगे अपने देश के ऊपर बोझ बन जाए, ऐसा भारत तो मैं अपने आंखों से नहीं देखना चाहता। क्योंकि अभी मैंने कहा मुझे सत्तर साल आगे हिंदुस्तान में रहना, सत्तर साल का पीछा अतीत, उसमें करीब पचास साल हमने देखा। तो एक जागरूक भारतीय होने के नाते मैं सन्यासी हूं, मुझे शादी ब्याह और बच्चों के बारे में उस तरह की कोई अपनी चिंता नहीं है, लेकिन मैंने तो व्रत ले लिया है कि मुझे सा, सारे देशवासियों को अपने परिवार मान करके जीना है। लेकिन आगे आने वाले भारत के भविष्य के बारे में एक सन्यासी नहीं सोचेगा तो फिर कौन सोचेगा? सबको सोचना चाहिए, मैंने भी सोचा। और मैं इसको कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं मानता हूं, मैं इसको एक सामाजिक जागरूकता का मुद्दा मानता हूं, क्योंकि आज भी हमें जनसंख्या के बारे में सोचना पड़ेगा। देश की सेंट्रल पॉलिटिक्स का मुद्दा मानता हूं मैं इसको, पॉपुलेशन को, हेल्थ को, एजुकेशन को, एग्रीकल्चर को, इंडस्ट्रियल जो है डेवलपमेंट को, मैन्युफैक्चरिंग को। मैं मानता हूं कि देश की राजनीति इन सेंट्रल जो इश्यूज हैं, केंद्रीय मुद्दे हैं राजनीति के, इन पर देश की राजनीति केंद्रित रहनी चाहिए। मुझसे प्रश्न पूछा, कल मैं अलीगढ़ में था तो मैंने उत्तर दिया।
आप जो प्लान बता रहे हैं वो बड़ा विस्फोटक है और बड़ा खतरनाक है। लोग आपके खिलाफ खड़े हो जाएंगे अगर आप ये कहेंगे जिसके दो से ज्यादा बच्चे हों उसको वोटिंग rights ना हो, उसको सरकारी अस्पताल में दाखिला ना मिले, उसको सरकारी नौकरी में जगह ना मिले, उसके ऊपर इस तरीके की बंदिशें हों।
नहीं, बिल्कुल विस्फोटक नहीं है। नहीं, आप तो रोहित भाई एक बहुत ही सजग जागरूक पत्रकार हैं। पहली बात तो इसका कोई मजहब से लेना देना नहीं, दूसरी बात इसका गरीबी अमीरी से लेना देना नहीं है, तीसरी बात इसका कोई वोट बैंक से लेना देना नहीं है। आप एक जागरूक पत्रकार होने के नाते, क्योंकि जैसे आप मुझे फॉलो करते हैं मैं भी आपको फॉलो करता हूं, आप भी ट्वीट करते रहते हो रोहित भाई इस तरह के, और आप क्यों करते हो ऐसा? क्योंकि आप एक जागरूक पत्रकार हो और आप बाकी की बात छोड़ो, उनसे तो जो पंगा होगा देख लेंगे। आप ये बताओ जो मैंने कहा वो ठीक था या गलत था,
बाबा जी ठीक लगा तभी तो भाई, ठीक लगा, हमने तभी आपको बुलाया ना कि इस विषय पे विस्तार से आपसे बात की जाए कि आप इसको एक प्लान की तरह, एक आंदोलन की तरह लेके चलने का मूड बना रहे या केवल एक जगह बयान दे दिया और उसके बाद बात खत्म हो जाएगी।
और ये ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बोलिए आप। जी।
क्योंकि आप जिस भगवा वस्त्र को धारण करके बैठे हैं बाबा रामदेव, उसी भगवा वस्त्र को धारण किए कई लोगों को हमने सुना है, वो कहते हैं हिंदुओं की आबादी खतरे में पड़ जाएगी, देखो 2050 में तुम कम हो जाओगे, दूसरे ज्यादा हो जाएंगे, इसलिए तुम पांच बच्चे पैदा करो। और आप ऐसे भगवाधारी हैं, आप कह रहे हैं कि दो वाले हैं, उनसे ज्यादा जिसका भी हो उसकी नौकरी छीन लो, उसको वोट मत देने दो।
देखो, हम तो अकेले आए हैं, अकेले जाएँगे, लेकिन सब गृहस्थों के लिए, मैं तो संन्यासी हूँ, संसारी लोगों के लिए कह रहा हूँ, हम दो, हमारे दो, सबके दो। और देखिए <laughs> बाकी बाबाओं के बारे में तो मैं क्या बोलूँगा, देखो जो अच्छे साधु संत महात्मा हैं वो तो अच्छा ही कर रहे हैं और मैं, मैं उनको जानता हूँ, ऐसे उपयोगी संन्यासी हैं, योगी संन्यासी हैं जो देश के लिए बहुत अच्छा जिन्होंने किया, आज कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। आ, मुझे तो सबसे ज़्यादा इसी के लिए उलाहना मिलता है कि दूसरे संन्यासी ऐसा कर रहे हैं, वो तो 18-18 घंटे काम नहीं करते आपकी तरह, आ, वो तो आपकी तरह लोगों को ना रोजगार देने के लिए काम कर रहे हैं, ना वो को, कोई संस्थान बना रहे हैं, ना कोई संगठन बना रहे हैं, ना कोई आंदोलन चला रहे हैं। आप संन्यासी होकर ऐसा क्यों कर रहे हैं? मैंने कहा भाई जो नहीं कर रहे उनसे पूछते नहीं हो, जो कर रहे हो उनसे क्यों पूछते हो भाई? जो नहीं करने वाले वो प्रॉब्लम है ना, मैं प्रॉब्लम नहीं हूं देश के लिए। बड़ा मसला है, इसके ऊपर पूरी संजीदगी और संवेदनशीलता के साथ, बहुत दूरदृष्टि के साथ हमें देखने, सोचने और करने की जरूरत है। और मैं आज आपको कह रहा हूं, आज तक देश का सबसे बड़ा न्यूज़ चैनल है, कोई नहीं दूर दूर तक, सिर्फ आज तक जो है वो है हकीकत में। मैं एक बात कहना चाहता हूं आपसे कि, और ये होने वाला है, आने वाले चुनावों में राजनीतिक पार्टियों का भी ये मुद्दा होगा और इस इशू पर देश में चुनाव जीते या हारे भी जाएंगे। ये इतना बड़ा मसला है, छोटा मसला नहीं है ये, ये आखिर देश का मसला है। मैं इसको किसी कौम का मसला मानता ही नहीं हूं। किस देश के नागरिक कितने स्वस्थ हैं, कितने शिक्षित हैं, कितने समृद्ध हैं। आज इजराइल से अपनी तुलना कीजिए, वहां के 85 लाख जो नागरिक हैं वो हमारे, ये तो नहीं कहूंगा सवा सौ करोड़ नागरिकों पर भारी पड़ते हैं, लेकिन वहां के 85 लाख नागरिक और हमारे यहां के 85 करोड़ नागरिक, जरा तुलना करके देखें, 1 करोड़ के बराबर वहां का 1 लाख बैठ रहा है। इतना ज्यादा उन्होंने अपने देश के नागरिकों को सबल बनाया। हम अपने देश के नागरिकों के हालात देखें, क्या यहां पर प-, प-, जो है इलिटरेसी का रेट है, क्या यहां पर पॉवर्टी का रे-, रेट है, क्या यहां पर हेल्थ न्यूट्रिशन माने भूख, बेरोजगारी, गरीबी, इन आंकड़ों से भारत भरा पड़ा। आखिर एक भारतीय होने के नाते हम लोगों की जिम्मेदारी तो लेनी पड़ेगी कि मेरे देश के हर एक नागरिक का सम्मान वो इजराइल के नागरिक से कम नहीं होना चाहिए, जापान के नागरिक से कम नहीं होना चाहिए, यूके, यूएसए, कनाडा के नागरिक से कम नहीं होना चाहिए। जैसे विदेशों के दूतावासों में भारत से लेकर के पूरी दुनिया में वहां के वीजा लेने के लिए लाइन लगी रहती है, मैं एक ऐसा भारत देखना चाहता हूं जहां भारत के दूतावासों के बाहर लाइन लगी रहे कि हमें भारत जाना है। इतना महान भारत है, ऐसा महान भारत हमें बनाना है तो इसके ऊपर हमें सबसे पहले सोचना पड़ेगा, क्योंकि हम बहुत चीजों को बढ़ा सकते हैं। भी अच्छा बोलो, उसमें भी मैंने कहा था भाई देश धर्म का मतलब शनि केतु राहु भूत प्रेत वास्तु ज्योतिष ये नहीं है।
बाजी आप जो बातें कह रहे हैं ना, वो हो सकता है उसी पार्टी को अच्छी ना लगे जिसके लिए कहा जाता है कि आपके 2014 के आंदोलन ने जमीन तैयार की।
धर्म का मतलब जीवन का श्रेष्ठ आचरण है। मैं अच्छी बात भी कहता हूं उसमें भी विवाद कर देते हैं लोग।
बीजेपी के नेता विक्रम सिंह का बयान है कुछ दो दिन पहले का ये बयान है सर, मुजफ्फरनगर में उन्होंने कहा कि भाई मैं मानता हूं जब तक कानून नहीं बनता पॉपुलेशन कंट्रोल का, हिंदू भाइयों आपको छूट है, रुकना मत। अब या तो आपकी पार्टी, आपकी और उस पार्टी की विचारधारा अलग अलग हो गई है, आप दोनों के रास्ते अलग अलग हो गए, क्योंकि कुछ दिन पहले आपने तमिलनाडु में यह भी कहा कि पता नहीं अगला प्रधानमंत्री कौन बन जाएगा।
देखिए मेरे रास्ते कहीं अलग नहीं है, मेरा रास्ता तो एक ही है, भारत माता मेरी आराध्या है, कर्म मेरा धर्म है, जीवन का श्रेष्ठ आचरण धर्म है। मैं इस देश का पहले नागरिक हूं, बाद में मैं संन्यासी हूं, और जाति मेरी मनुष्यता है, मानवता मेरा धर्म है, वेद मेरा धर्म है। और मैं ये मानता हूं कि देश से बड़ा कुछ नहीं होता है। और इसमें कहीं पर कोई मैंने कोई गणित सोच विचार करके नहीं बोला, मैंने केवल और केवल ये आपसे पहले भी कहा, आप अब फिर कह रहा हूं कि 50 साल का भारत मैंने देखा है, 70 साल के भारत में किस तरह से आबादी बढ़ी है मैंने देखा, और 70 साल मुझे इस हिंदुस्तान के लिए और काम करना है।
बाबा रामदेव थोड़ा सा पाला अपना शिफ्ट कर रहे हैं कि भाई अगर मौसम बदलता लग रहा है, थोड़े से ऐसे आसार लग रहे हैं कि चीजें बदल सकती हैं, तो बाबा रामदेव वो बातें भी कर रहे हैं जो दूसरों को अच्छी लग जाएं, अपनों को भले बुरी लगे।
अच्छा देखो आ, रोहित भाई, आप इतने संजीदगी वाले, इतने संवेदनशील जागरूक पत्रकार हो, पाला माला इनसे कोई लेना देना नहीं स्वामी रामदेव का। जो मेरे आत्मा में परमात्मा की प्रेरणा है या जो एक स्वाभाविक सत्य है, जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, जो यूनिवर्सल जस्टिस है, मैं यूनिवर्सल लॉ है उसकी बात करता हूं हमेशा। कभी लाभ हानि का विचार करके स्वामी रामदेव नहीं जिया, सत्य का विचार करके जिया हूं। और मैंने आ, आ, जिस देश में जन्म लिया है, मेरे पूर्वजों ने सत्यमेव जयते, सत्य को सबसे बड़ा धर्म माना है। मेरे लिए राजधर्म राजधर्म नहीं है जो राजनीतिक धर्म है, मेरे लिए राष्ट्र धर्म सत्य मेरा धर्म है। मेरे लिए व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है, व्यक्तित्व महत्वपूर्ण है, चित्र नहीं मेरे लिए चरित्र महत्वपूर्ण है। मेरे लिए जिंदगी में कितने दिन जीता हूं यह भी महत्वपूर्ण नहीं, मैं कैसे जिंदगी जीता हूं यह महत्वपूर्ण है। यह असूल मैंने महर्षि दयानंद से सीखे हैं और अपने बड़ों से मैंने सीख ली, और मैं खुद वेद शास्त्र पढ़ा हुआ विद्वान संन्यासी हूं, अनपढ़ बेपढ़ा लिखा संन्यासी नहीं हूँ। तो मैं कोई भी बात कहता हूँ, मैं ये विचार करके कहता हूँ कि उसका मतलब क्या है, उसका गंतव्य क्या है। और इसमें हाँ सांसारिक रूप से उसके लाभ हानि मान अपमान इसका चिंता भी नहीं करता। रोज मेरे पुतले फूकते हैं, हिंदू भी फूकते हैं, कभी कभी मुसलमान भी फूकते हैं, फूकने दो, मैं तो जिंदा हूं ना, और जब तक जिंदा रहूंगा देश के लिए अच्छा सोचूंगा, अच्छा बोलूंगा, अच्छा करूंगा।
व्यक्तित्व महत्वपूर्ण है आपके लिए, आपने कहा कभी अभी, तो नरेंद्र मोदी का व्यक्तित्व या प्रियंका गांधी वाड्रा का व्यक्तित्व, आपको क्या लगता है कौन भारी पड़ेगा आने वाले दिनों में?
देखिए, दोनों का अलग अलग व्यक्तित्व है। नरेंद्र मोदी जी का एक बहुत बड़ा व्यक्तित्व है, उनकी नीयत, उनकी नीतियाँ, उनका नेतृत्व अभी राष्ट्र के लिए शुभ था, शुभ है, और हमारी आज भी उनके लिए शुभकामनाएं हैं। वो भी अठारह अठारह घंटे देश के लिए, भारत माता के लिए काम कर रहे हैं। जहाँ तक आपने दूसरा नाम लिया प्रियंका जी का, वो भी एक बहुत डायनेमिक बहन है और यद्यपि राजनीतिक अनुभव मोदी जी जितना उनका नहीं है, पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन भी जो है उनको अभी अपना दिखाना पड़ेगा कि वो क्या करना चाहती हैं। तो मुझे तो ऐसा भी लगता है शायद हो सकता है वो आगे चुनाव भी लड़ें, क्योंकि सोनिया जी की उम्र काफ़ी हो गई है, तो संभावना ये भी दिख रही है कि हो सकता है वो अपने माँ के कॉन्स्टिट्यूंसी से रायबरेली से चुनाव भी लड़ लें और आगे फिर उनको दिखाना पड़ेगा कि उनका पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन क्या है इस देश के निर्माण में, उनका क्या कंट्रीब्यूशन है। तो दोनों का परिप्रेक्ष्य अलग अलग है, दोनों की आयु अलग अलग है और दोनों की पृष्ठभूमियाँ अलग अलग हैं, इसलिए मैं दोनों की तुलना नहीं करना चाहता किसी भी तौर पर।
मौसम बदल रहा है कि नहीं देश का, आपको क्या लगता है?
हाँ, रोहित भाई, आप रोज दंगल में रहते हो, इस राजनीति वाले दंगल में मुझसे क्यों ताल ठुकवाते हो? आप रोज ताल ठोकते हो ना, वो आप वाले ताल ठोकते रहो, मैं अपने ताल में ताल हमारी भी मिलाते रहो। हम हम तो इतना ही जानते हैं कि ये दंगल इस बार का जोर का सज रहा है और इस दंगल में राष्ट्र का मंगल होना चाहिए, बस ये हम सोचते हैं।
चलिए, शुक्रिया बाबा रामदेव हमसे बात करने के लिए। राजनीतिक बयान से बच रहे हैं बाबा रामदेव, ये कह रहे हैं कि दंगल से मंगल होना चाहिए देश का, अब जीते उसमें कोई भी देश का हित सोचने वाला होना चाहिए। और ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने जनसंख्या वृद्धि को लेकर जो बात कही वो भी देश हित के लिए कही, उसको किसी राजनीतिक पार्टी या धर्म से जोड़कर ना देखा जाए।